पिछले कई दिनों से वाट नंबर एक में राशन का बहुत इशू है, लोगों के पास दिन चार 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 पांच पांच महने के टोकन है, लेकिन राशन नहीं दिया जा रहा है, यहां पर लोग दिन में 400-500 रुपे कमाने वाले हैं, और इन लोगों को इसा सताया जा रहा है, कि वजह से लोगों के चार चार पांच महने के राशन बाखी हैं, और HDPI गुलबरगा, वाट नंबर एक की तरफ से हमारी यह दिमांड है, कि अगर 15 दिन के अंदर, अगर यह हमारे मेंबरेंडम के उपर अगर एक्षन नहीं दिया गया, तो हम पूरे वाट नंबर एक की अवाम को लाकर, डेप्टी डिरेक्टर के ओफिस के सामने बढ़ कर धरना करेंगा. लोगों के पास 3-3, 4-5 मेने के टोकन है, लेकिन राशन नहीं दिया जा रहा है, अभी नया राशन देने वाला आया है, हम जब जाके इसको पूछ रहे हैं, कि हमारे पास 4-5 मेने के टोकन बागी है, इसका राशन मांग रहे हैं, तो वो बोल रहा है कि जो पिछले वाला द देने आये हुए हैं ताजनगर मुसलिम संग यहां पर लोग दिन में 400-500 रुपे कमाने वाले हैं और इन लोगों को इसा सताया जा रहा है और सबसे बड़ा इशू यह है जो देते थे एक दिन अंगोटा लगाती थे सुभा साथ बजे लोगों को पुलाते थे नो बजे और गंटे तो फिर आफिस रहती हैं उनकी क्लोस कर दे दे पिर जब लोग पूछने आये तो बोलते थे कि कर लगाएंगे पीर जब दुसरे दिन भी जाते थे फिर वापस दो गंटे लगाता तो फिर आफिस बंद बन कर दे ते थे फिर 2-3 दिन आईसा ही टलाने के बद तो ट अगर ये हमारे मेंबुरेंडम के उपर अगर एक्षा नहीं लिया गया तो हम पूरे वाट नमबर एक की अवाम को लाकर डिप्टी डिरेक्टर के ओफिस के सामने बेट कर धरना करेंगा